हेलो हेलो नमस्कार, आदाब, क्या हाल चाल मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके बेहतरीन से YouTube channel Thakur sir academy. मैं ठाकुर सर आपको सिखाता हूँ मैथमेटिक्स आपके अपने ही प्यारे YouTube channel Thakur sir academy. Thakur sir maths था, अब Thakur Sir Academy, घबराने की आवश्यकता नहीं। और आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है आप सभी बच्चों के लिए, वो टॉपिक है टेंजेंट नॉर्मल। टेंजेंट नॉर्मल जो है, कुछ बच्चे बोलते रहते हैं कि सर आप मेंशन नहीं करते थंबनेल में, ये किस क्लास के लिए। देखो मेरे भाई, टेंजेंट और नॉर्मल bsc में, bsc में पार्ट टू में भी है, bsc के पार्ट टू में भी है, bsc पार्ट टू में भी अवेलेबल है, और सेम टॉपिक जो है सेमेस्टर टू के एग्जामिनेशन, bsc के सेमेस्टर टू के एग्जामिनेशन, bsc सेमेस्टर टू में भी है। ये कॉमन टॉपिक है जो दोनों जगह अवेलेबल है, दोनों जगह अवेलेबल है। तो आप जितने सारे बच्चे हैं जो bsc पार्ट टू में फर्स्ट पढ़ाई कर रहे हैं या सेमेस्टर टू का प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला, ठीक है बंधु। और इस वीडियो के अंदर में हम कवर अप कर रहे होंगे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, टेंजेंट का इक्वेशन क्या है, टेंजेंट का इक्वेशन पे निकालते कैसे हैं वो सीख रहे होंगे, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल निकालना सीख रहे होंगे, और के बाद कंडीशन फॉर टेंजेंट। और जितने भी क्वेश्चंस हम इसके अंदर में ला ले आए हैं वीडियो के अंदर, वो सारे पीवाईक्यू है, कभी न कभी एग्जामिनेशन में पूछा हुआ है। ये सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो आप बहुत सारे बच्चे bsc पार्ट टू वाले बच्चे डिस्कस कर रहे होते हैं कि सर पार्ट टू का पीवाईक्यू करवा दीजिए। ये टॉपिक वाइज समझ लो एक तरह से कि पीवाईक्यू है। आपको समझ लीजिए कि एक ही टॉपिक टेंजेंट नॉर्मल से जो जो क्वेश्चन अभी तक एग्जामिनेशन में आए हैं, सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो आप ऐसा बिल्कुल भी चिंता मत कीजिएगा कि सर ईयर वाइज क्या, आप क्वेश्चन बैंक देख लीजिए, हमारे ही ऐप पर अवेलेबल है। हमारे, हमारा जो ऐप है Thakur Sir Academy, इस ऐप पे आप चले जाएंगे फ्री मटेरियल के अंदर तो आपको वहाँ पर इसके क्वेश्चंस वगैरह मिल जाएंगे, पूरा पीवाईक्यू मिथिला यूनिवर्सिटी का खासकर पीवाईक्यू सारा। तो इसमें आप देख लीजिएगा कि पीवाईक्यू वहाँ पर Differential Calculus का है, Differential Calculus का जो है पीवाईक्यू है। ये जो टेंजेंट नॉर्मल टॉपिक है, ये मैं तब बताना भूल गया, ये Differential Calculus का टॉपिक है। क्या है? Differential calculus, calculus calculus के अंदर में आता है tangent and normal. Differential calculus semester two के एग्जामिनेशन वन में आता है और bsc के पेपर थ्री में आता है, पार्ट टू के। तो वहाँ पर आपको पीवाईक्यू देखने को मिल जाएगा हमारे ऐप पर। हमारा ऐप है Thakur Sir Academy, तो प्ले स्टोर पर इजीली वे में आप सर्च करेंगे Thakur Sir Academy तो मिल जाएगा। और हमारे ऐप में बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, इलेवन ट्वेल्व का कोर्स अवेलेबल है, जेई में एडवांस का कोर्स।
पार्ट टू पार्ट थ्री का अवेलेबल है। हमारे ऐप के ऊपर में live courses, recorded courses available है। और आप चाहे तो हर एक कोर्स, जो भी कोर्स आप बाय करना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं, डेमो लेक्चर भी अवेलेबल है, आप वहाँ देख के पढ़ाई कर सकते हैं, देख के पहले सीख सकते हैं कि सर अच्छा पढ़ा रहे कि नहीं। किसी भी तरह का समस्या हो तो टीचर से आप डायरेक्ट चैट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। अक्सर हमेशा लगभग लगभग हर एक कोर्स में अच्छे डिस्काउंट रहे। किसी भी तरह का इंक्वायरी हो, ऐप से रिलेटेड कोर्स के बारे में कोई भी जानकारी लेना हो, यहाँ नंबर आपको दिख रहा है, इस नंबर पे कॉल करके या व्हाट्सएप पे नंबर छोटा दिख रहा हो तो नंबर को क्या कर दूँ, nine one triple five four five one double पे आप कॉल या मैसेज जानकारी। क्या बंधु, चलिए अब हम बात करते हैं इसमें सबसे पहला क्वेश्चन अपने पास में है, find the equation of tangent to the curve y is equal to में b into e के power x a at the point where the curve cross the y axis. कहता है कि इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करो, ठीक, उस पॉइंट पर जहां पर ये कर्व वाई एक्सिस को क्रॉस कर रहा है। इसका मतलब यहां पर से आपको कहा जा रहा है ये, ये हमारे पास में, ये हमारे पास में मान लीजिए कोऑर्डिनेट एक्सिस, ये कोऑर्डिनेट एक्सिस में एक्स एक्सिस बन रहा है, ये वाई एक्सिस बन रहा है, यहाँ पर ओरिजिन दिया हुआ है, कोई कर्व है कुछ प्रकार से, सपोज कर लो कर्व है, प्रकार से मैंने कर्व का फोटो दिया। ये कर्व जो है, ये जो कर्व है, ये वाई एक्सिस को कट कर रहा है, वाई एक्सिस को कट कर रहा है इस पॉइंट पर। इस पॉइंट पर जो टेंजेंट बन रहा होगा, पॉइंट पर जो टेंजेंट बन रहा होगा, इस पॉइंट पर ये टेंजेंट सब टेंजेंट का हमें इक्वेशन, ये टेंजेंट का हमें क्या करना है, इक्वेशन निकालना है। ठीक है? और ये बात भी कंफर्म याद रखिएगा कि यहाँ जो पॉइंट होगा, इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो होगा, वाई कोऑर्डिनेट भले ही जो हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो हो। और ये भी याद रखना आपको, टेंजेंट जो है वो एक लाइन ही है, और लाइन का इक्वेशन निकालने का फार्मूला होता है y माइनस वाई वन बराबर में slope of line into x minus x। ये जो होता है अपने पास में, ये, ये क्या होता है, स्लोप। जिस लाइन का इक्वेशन निकाल रहे हैं जिस पॉइंट पर, उस पॉइंट पर का ये स्लोप का फार्मूला। किसी भी लाइन का इक्वेशन निकाले जिस पॉइंट पर, भी लाइन का इक्वेशन निकाल रहे जिस पर, उस पॉइंट पर m का वैल्यू निकाल के इस फार्मूला में डाल दीजिए।
ये इक्वेशन ऑफ लाइन बोल सकते हैं या इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बोल सकते हैं, ये इक्वेशन ऑफ टेंजेंट भी बोल सकते हैं एट द पॉइंट एक्स। जब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बोलेंगे तो स्लोप जो है स्लोप ऑफ टेंजेंट कहलाएगा, तब क्या कहलाएगा, M slope of tangent at the point x one, point पर सर एक्स। होप आपने ये सब प्रूफ सीखा होगा, मेरे ख्याल मैं अपने कोर्स में जरूर सिखाता हूँ बच्चे। चलिए मेरे भाई, यहाँ पर से हम बात करते हैं सर इसके सॉल्यूशन का। सबसे पहले कर्व का इक्वेशन दिया अपने पास में, वो लिख देना है कर्व, कर्व, कर्व का इक्वेशन दिया अपने पास में y इज इक्वल टू में b इन e का पावर माइनस में x बाई ए है। ये फर्स्ट कंसेप्ट। अब चूंकि खुद दिया हुआ है कि जो कर्व है क्रॉस करता है y एक्सिस, दिया हुआ है सिंस कर्व फर्स्ट जो है curve first cross cross the y axis, crosses the y axis, crosses the y axis. अगर ये y एक्सिस को क्रॉस कर रहा है, इसका मतलब ऑब्वियस सा बात है कि x कोऑर्डिनेट देयरफॉर कितना होगा, आप बताया भी है। X कोऑर्डिनेट अगर जीरो हो रहा है तो इसमें डाल दीजिएगा, इसका मतलब हम यहाँ से बोल सकते हैं y इज इक्वल टू में b इंटू पावर जीरो, यानी y का वैल्यू अपने पास में आ गया सर b इंटू वन, यानी कि यहाँ से कह सकते हैं कि ये वाला कोऑर्डिनेट हो गया। तो इसका मतलब आप यहाँ से ये बोल सकते हो कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो गया, therefore point of contact, point पर टच करता है उसको बोलते हैं point of contact, point of contact, point of contact जो है वो अपने पास में आ गया जीरो कॉमा बी। अब करना क्या है सर कि अगर इक्वेशन चाहिए टेंजेंट का, का स्लोप चाहिए m, m मिलता है कहाँ से, m मिलता है हमें sir d y by d, m बोलते हैं हम लोग डी वाई बाई डी। तो जो कर्व है उसको डिफ्रेंशिएट करो x, ताकि d y by d x मिले उसको हम m बोल सकें। का मतलब यहाँ पर से हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे सर, डिफ्रेंशिएट करेंगे फर्स्ट को with respect to x, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करिएगा तो हम यहाँ से देखेंगे d y by d x is equal to में b यहाँ पर कांस्टेंट है और एक्सपोनेंशियल का डेरिवेटिव सेम टू सेम, में कोई चेंज नहीं, मतलब e के power minus x by a same to same. आप पावर का डिफ्रेंशिएशन करोगे तो माइनस बाई ए, और यहाँ से हम कह सकते हैं सर ये हमारा m बन गया स्लोप ऑफ टेंजेंट, ये इसको इधर ले आओ माइनस बी बट्टा ए बन जाएगा इंटू ई का पावर माइनस एक्स बाई, सारी बातें। इस पॉइंट पर इक्वेशन निकालना है, इस पॉइंट पर इक्वेशन निकालना है सर जीरो बी पर। इसका मतलब हम बात करेंगे सर एट जीरो बी पर, एट जीरो बी पर एम का वैल्यू कितना आ जाएगा जीरो बी पर, माइनस बी बटा ए इंटू ई का पावर फिर से, यानी कि एम का वैल्यू आप कह सकते हो माइनस बी बाई, ये मिला हमें सर स्लोप। ये स्लोप बहुत लीडिंग रोल प्ले करता है टेंजेंट को, बोलते हैं स्लोप ऑफ टेंजेंट। अब हम बात करेंगे सर यहां पर इक्वेशन ऑफ टेंजेंट का। Equation of equation of tangent का फार्मूला होता है हमारा, अभी जो मैंने बताया, y माइनस में y one is equal to में m into x minus I, जो एट वाला पॉइंट है ना, एट वाला पॉइंट वही बनता है हमारा। का मतलब यहां से लिखोगे y माइनस में y वन, वाई वन बोले तो b, यानी कि यहां से b हो गया। अब बराबर कितना m, m तो माइनस बी बट्टा a इंटू में x माइनस एक्स वन के जगह पर अपन जीरो लगा देंगे। है, बहुत बढ़िया। अब यहां पर से देखो कि b वाले भाई साहब को हम नीचे ले आते हैं, y माइनस बी अपॉन लिख सकते हैं हम लोग b, इधर माइनस एक्स अपॉन ए बचेगा, minus one by a into minus x. तो अलग अलग सेपरेट कर दीजिएगा, तो y बटा में b आ गया, माइनस का one is equal to minus x बटा ए, एक्स बटा ए को इधर ले आते हो तो एक्स बाई ए प्लस में y बाई बी वन मिला। ये जो आपके सामने आ चुका है यही आपका इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आ रही होगी, कैसे समझ में आ रही होगी करता हूं। आइए sir, find the condition that the straight line x cos alpha plus y sin alpha, y sin alpha is p may touch the curve x का पावर m y का पावर m प्लस में a का पावर m। यही है कंडीशन वाला सब, कंडीशन निकालने वाला। देखो यहाँ टच करने का मतलब हो जाता है कि ये टेंजेंट बन रहा हो, टेंजेंट बन रहा हो, तो आपको टच के बदला मे बी टेंजेंट भी लिख सकते हो। तो find the condition that the straight line x cos alpha plus y sin alpha is equal to p touch the, ये सब कुछ बहुत महत्व, बहुत। अब इसका वे सीखिएगा कि कैसे बनाते हैं। हमारे पास एक कर्व दिया हुआ है, कैसा भी कर्व है हमको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आधा टेढ़ा हमने बना दिया। ये यहाँ पर से अपन ने लगा दिया भैया, ये कर्व है और ये टेंजेंट।
और ये जो टेंजेंट है वो इस पॉइंट पर बन रहा है, मतलब मैंने कह दिया कि टेंजेंट पॉइंट पर टच कर रहा है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट वो ये है। फिलहाल तत्काल के लिए हमने इस, अब सारे करी कार्यक्रम करेंगे हम लोग इसके बारे में, बाद में हम आपको बताएंगे कैसे। तो शुरुआत होती है कहाँ से, गिवन कर्व से। बात कहाँ से होगी, गिवन। हमारे पास कर्व का जो इक्वेशन दिया वो पहले लिख लीजिए। हमारे पास जो कर्व का क्या है, जो कर्व का इक्वेशन दिया है वो कर्व का इक्वेशन प्रकार से है, x का पावर m टू y का power n is equal to a का पावर m प्लस n को फर्स्ट कंसीडर कर ही लेना। और ये जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है वाई वन मान लेना है, consider. Let x one y one, x one y one is the point of contact, the point of contact. Point of contact जो है अपने सामने में लिखा हुआ, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को गौर से देखिएगा तो ये जो है ना इस कर्व पर भी बैठा हुआ है, इस टेंजेंट पर भी बैठा हुआ है। इसका मतलब ये पॉइंट इसके इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेगा, इसको तो करेगा ही। मतलब कि जो कर्व का इक्वेशन दिया है इसमें आप x के जगह पर x1 लगा सकते हो, y के जगह पर y1 लगा सकते हो। ये रिलेशन हमें भविष्य में काम आएगा। X1 का पावर m इंटू वाई वन का power m is equal to a का पावर m प्लस सेकंड कर लीजिए, इसकी आवश्यकता हमें बाद में पड़ेगी। अब क्या करना बंधु, अब करना क्या है सर, आपको प्यारा सा काम ये करना है कि इसको डिफरेंशिएट करके स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल, पहला वाला को, पिछली वाले कर्व स्लोप ऑफ टेंजेंट निकाल। तो यहां पर हम क्या करेंगे सर, डिफरेंशिएट करेंगे फर्स्ट को, differentiate first with respect to x. आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर u इंटू भी काम कर रहा है, x का पावर m और y का पावर m। का मतलब x का पावर लिखोगे m, u को रख लिया, y का पावर n है तो पावर पीछे पावर में से घटा दिया, साथ में dy बटा d, अब फिर प्लस में y के पावर n को रख लिया, और इसका पावर पीछे पावर में से घटा दिया, is equal to right side में तो पूरा का पूरा कांस्टेंट। तो यहाँ से अगर बात किया जाए तो हम कह सकते हैं dy by D x, एक स्टेप बढ़ा लो, n इंटू एक्स के पावर m y के power n minus one by d is equal to में माइनस का m इंटू एक्स का पावर m माइनस वन वाई के पावर।
जो को याद रखना है, बेसिक चीज़ें एकदम क्लियर होनी चाहिए। बेसिक चीज़ें क्लियर है तभी जाकर के आपको मजा आएगा क्वेश्चन। बेसिक चीज़ें एकदम क्लियर होना चाहिए, करंट। तो चलिए यहाँ पर से डी वाई बाई डी एक्स निकालते हैं। डी वाई बाई डी एक्स निकालोगे तो यहाँ से मिलेगा हमें कितना सर, माइनस के साथ m इंटू एक्स का power m minus one into y का पावर n, और उसके नीचे में आओगे तो n इंटू में x का पावर m और y का पावर n माइनस। अच्छे से सोचिए जरा सा, इससे एक ज्यादा है कि नहीं है? क्या ये अगर दस पावर होगा तो नौ पावर है, एक कम है, एक कम है तो इससे कटेगा ये। अब पावर में कितना बचेगा यहाँ पर वन। या आप ऐसा समझते हो ना, बच्चा में पढ़ते होंगे अभी भी जानते होंगे, x का पावर नौ बटा x का पावर दस, लोग ऐसे भी काट देता है तो भैया वाह है। तो यहाँ पर भी हम इस तरह से कर सकते हैं, ये इससे कैंसिल होता है, यहाँ ये इससे कैंसिल हो जाएगा। ये जो dy by D x होता है उसको m बोलते हैं, स्लोप ऑफ टेंजेंट। माइनस के साथ ऊपर बच गया m और y, ये बच गया n और हम किस पॉइंट पर बात करने वाले हैं अभी फिलहाल, x one y one point. X one y one point पर m का वैल्यू जो हमारे पास में आएगा minus m into y one बट्टा में n इंटू एक्स वन। ये भाई अब क्या करना है सर, हमने यहाँ पर से निकाल लिया, क्या निकाल लिया सर, स्लोप। तब हम यहाँ पर लिखे जाएंगे equation of tangent, therefore equation of tangent, equation of tangent at x one क्या लिखोगे फार्मूला, y माइनस में y one is equal to m into में x minus x, y minus y equal to, और आप यहां से देख पाओगे सर y माइनस में y one is equal to m के जगह ये लगा दो माइनस एम वाई वन बट्टा में n into x, x minus, बहुत बढ़िया। देखो y वाले को और m को एक तरफ ला दो, y को m को एक तरफ, क्या अच्छा रहेगा, या ऐसे भी रख सकते हो मल्टीप्लाई करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ले आओगे थोड़ा सा सिंपल होगा, कटेगा। ये इसके मल्टीप्लाई में ले आओ, सॉरी डिवाइड में, हमारे पास y माइनस में वाई वन बट्टा में लिख दिया हमने सर एम वाई वन बराबर में माइनस के साथ x माइनस एक्स वन बट्टा में n इन।
अलग अलग सेपरेट करो। यहाँ से y बटा में कितना एम वाई वन माइनस में इसके में कट जाएगा तो वन बाई एम बचेगा, कट चुका होगा वाई वन। इधर में देखोगे तो हमारे पास x माइनस का x बटा में एन एक्स वन हो रहा है, अब फिर उसके बाद प्लस बाई एन हो। अब थोड़ा सा एक काम और कर लो, इसको इधर ले आओ और इस बंधु को इधर भेज दो। क्या मतलब लिखोगे x के बट्टा में n into X one plus में y बट्टा में m into y one is equal to one upon में प्लस में वन अपॉन, ये हो गया थर्ड इक्वेशन। और इसमें आप डिस्कस कर रहे होंगे सर इतना तमाम बात तो आप कर लिए, लेकिन आपने इधर के बारे में कोई बातचीत नहीं, इस लाइन के बारे में अब बात करते हैं। ये जो इक्वेशन दिया हुआ वो इसी का इक्वेशन है। कह रहा है कि ये टेंजेंट बनेगा तो कंडीशन, टेंजेंट बन गया है तो हमें कंडीशन फाइंड करना। क्या मतलब इसका इक्वेशन हो गया sir x cos alpha plus में y sine alpha is equal to P है। एक चीज और याद रखिए, एडिशनल चीजें बता रहा हूं कि अगर दो लाइन अपने पास में ए वन एक्स प्लस में बी वन वाई प्लस में सी वन बराबर जीरो है, एक और लाइन है जिसका नाम है ए टू एक्स प्लस में बी टू वाई प्लस में सी टू बराबर अगर जीरो हो रहा है, ये लाइन अगर सेम हो, सेम मतलब एक ही लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, अगर दोनों लाइन सेम ही लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, उस केस में x का कोफिशिएंट बट्टा x का कोफिशिएंट मतलब ए वन बट्टा ए टू बराबर होता है बी वन बट्टा बी टू बराबर होता है सी वन बट्टा सी। तो ये कहाँ से आ गया? टेंथ क्लास। टेंथ क्लास में भी आपने इस चीज को देखा होगा मेरे ख्याल। तो वही चीज यहाँ पर है। देखो ये हमें दिया हुआ है, ये हमने फाइंड करा है। यहाँ पर हमें दिया हुआ है given equation of tangent, given equation of tangent, tangent का इक्वेशन दिया हुआ, टच कर रहा है इसका मतलब दिया हुआ टेंजेंट का इक्वेशन वो है अपने पास में x cos अल्फा प्लस में y sine alpha is equal to P, y sine alpha is to P, तो मान लीजिए सर। और थर्ड और फोर्थ इक्वेशन जो अपने पास है तो दोनों सेम ही लाइन को रिप्रेजेंट, तो यहां पर वही एडवांटेज हम लेंगे। नाउ हमें कह रहा है कि since equation third and fourth जो है ये रिप्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट्स द सेम टेंजेंट, दोनों एक ही तरह, एक ही टेंजेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और दोनों एक ही टेंजेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि दोनों के x का कोफिशिएंट बाय x का कोफिशिएंट मींस इसके x का कोफिशिएंट है वन अपॉन में एन एक्स वन, इसका x का कोफिशिएंट है कॉस अल्फा, रेशियो इक्वल होगा। क्या पहले कॉस लिख लो, ये लिख देना एक बट्टा एन एक्स वन। इसका मतलब यहां से लिखोगे कॉस अल्फा बट्टा में एक बट्टा बराबर के उस साइड साइन अल्फा, साइन अल्फा बट्टा में, अब देखो का कोफिशिएंट y का एक बट्टा n minus y, n into y one, n into y, एक बट्टा n इंटू वाई वन बराबर में इधर में p है और इधर में जो कोफिशिएंट हमारे पास में वो है one by m plus one by one by m plus one by क्या बंधु, इसको उल्टा करेंगे हम लोग, ये डिवाइड में ये तो मल्टीप्लाई में चेंज होगा तो उल्टा बन जाएगा, मतलब n into x one cos alpha आप प्लस सॉरी इक्वल टू में, इक्वल टू में n एक में m होगा, y वाले में m, y वाले में m into y one into sine alpha is equal to में इसका एलसीएम करोगे एम एन, एम एन ऊपर चला गया तो हो गया sir p into M N, आप बट्टा में कितना सर एन प्लस एम या एम प्लस एन भी लिख सकते हैं। यहां से हम निकाल लेंगे सर दोनों को इक्वल करके, दोनों को इक्वल करो, को इसके बराबर करो, इससे हम x1 को फाइंड आउट कर सकते हैं, हम x1 फाइंड आउट कर सकते हैं। x1 का वैल्यू कितना आ जाएगा सर, x1 का वैल्यू, एक तो n यहां से कैंसिल कर सकते हो, n कैंसिल कर दिया हमने, x1 का जो वैल्यू हमारे पास में आएगा वो p into m divide by m plus n to cos alpha, और उसके बाद दूसरा वाला केस से पकड़ेंगे, मतलब इस दोनों को अगर हम लेके चलते हैं तो हमें देखने को मिलेगा क्या सर, इसका m कैंसिल हो रहा होगा और यहां से हम निकाल रहे होंगे y1 का वैल्यू जो कि p इंटू एन बट्टा में आ, m प्लस में n इंटू साइन अल्फा।
क्या बंधु? और चूंकि x1 y1 का एक कंडीशन हमारे पास ऑलरेडी है जो कि ये है, इसी को मैंने वहां यूज करने के लिए निकाला। तो सेकंड इक्वेशन में x1 के जगह पर पुट कर दीजिएगा m, y1, सॉरी x1 का वैल्यू x1 के जगह पर, y1 के जगह पर y1 का वैल्यू पुट कर दीजिएगा। ये n था, सॉरी ये n था, ठीक है। तो हम यहां से कह सकते हैं इसका मतलब, इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, ये कौन सा m है सर, कंफ्यूज मत हो जाना। ये जो m है ना, ये m, ये स्लोप ऑफ टेंजेंट है, कैपिटल M लिख दिया इसका नाम ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो m है वो स्लोप ऑफ टेंजेंट है, ठीक है। हाँ जी सर, तो पुट करो इसको, हम पुट कर देते हैं सर थर्ड में, in third, in second, sorry second equation का नाम सेकंड इक्वेशन, ये सेकंड इक्वेशन इस वाले में पुट कर देना है, ठीक है। X1 का पावर m, x1 का वैल्यू है पी एम बट्टा m plus n cos alpha, P M बट्टा में m plus n to cos alpha, इस पूरे मामले का पावर जो है m लगाइएगा, आ इंटू वाई वन का था पी एन बट्टा में m प्लस एन इंटू में साइन अल्फा, इसका पावर n है, बराबर के उस साइड में a का पावर m प्लस बंधु। अब तनी पावर को ठीक कर लीजिए, तो हमारे पास p का पावर आ जाएगा m का पावर m, m का पावर m हो रहा है, नीचे m प्लस n का पावर जो है m हो रहा है, इंटू कॉस का पावर भी, और यहां पर देखोगे तो p का पावर n है, n का पावर n है, m प्लस n का पावर भी n हो रहा है और इंटू साइन का पावर भी n हो रहा है। अब बंधु जो इधर बैठा हुआ है अभी ऐसा है बात। अब देखने वाली बात यहां पर क्या होगी सर, इस दोनों का, इस दोनों को ध्यान से देखिएगा तो इस दोनों का बेस सेम है, पावर ऐड हो जाए, और ऊपर में देखिएगा तो इसका और इसका बेस सेम, पावर ऐड कर, और बाकी जो डिवाइड में लिखा उसको उधर लिख देते हैं ना इनटू में, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब यहां से कहेंगे सर P का पावर m इंटू m का, P का पावर m प्लस n का पावर m प्लस m और n, और m का पावर m n का power n is equal to a का पावर m प्लस n इंटू में।
ये भाई साहब को भी m प्लस में m प्लस में का पावर m प्लस इंटू में साइन का या कॉस का लिख लो पहले, कॉस का पावर m इंटू साइन का। स्मार्ट दिखने के लिए, स्मार्ट दिखने के लिए पहले इसी को लिख लो एल एच एस पार्ट में। आ चुके हम लोग, पहुंच चुके हैं मंजिल तक, लेकिन थोड़ा स्मार्ट दिखना चाहिए। स्मार्ट दिखाने के लिए आपको इसको इधर लिख लेना। आपके सामने जो ये कंडीशन तैयार हुआ, जो रिलेशन तैयार हुआ, यही हमारा रिक्वायर्ड कंडीशन। ये कंडीशन फॉर टेंजेंसी बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं हम लोग कंडीशन फॉर टेंजेंसी। क्या बोलते हैं sir? Condition for tangency, condition for tangency. इसलिए मैंने यहाँ पर से टॉपिक में आपको लिखा था कंडीशन फॉर टेंजेंसी भी हमें पढ़ना है। बंधु अब इसी टाइप का फिर अगले क्वेश्चन पे आइए। देखिए ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर से ये तो अपने पास सेम ही मिल रहा है, लाइन का क्वेश्चन तो सेम ही है। कह रहा है ये वाला जो अपने पास लाइन है ये टच कर रहा है, मतलब टेंजेंट हो रहा है इस कर्व पर। दम दबा के क्वेश्चन पूछेगा और तुम टारगेट कर लो तो इस तीन में से ये तीनों क्वेश्चन में एक क्वेश्चन एग्जामिनेशन बाहर। बात देखो हमारे पास में ये दिया है, अपने पास में कर्व है, ये है, इसके ऊपर टेंजेंट है, ड्रॉ कर दिया। जिस पॉइंट पर टेंजेंट होने की बात कर रहा हूं उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट टेंजेंट है ये बंधु। तो अब यहां पर से देखो, यहां पर से, यहां पर से ये बात कर लो कि सेम प्रोसीजर पीछे वाला चलेगा, अपने पास बस ये इक्वेशन चेंज। देखिए हम बात कर रहे हैं यहां पर से सॉल्यूशन। हमारे पास जो कर्व का इक्वेशन दिया हुआ है, गिवन कर्व इज x का पावर m डिवाइड बाई a का पावर m प्लस में y का पावर m डिवाइड बाई b का power m is equal to, same procedure लेके चलना, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट मान लेना है कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट वाई वन है, हमने मान लिया sir, let let x one y one, x one y one is the point of contact, the point of.
है। और उसके बाद हम यहाँ से गेम खेलना, इस पॉइंट पर कर्व का इक्वेशन क्या होगा वो लिख लेंगे। ये पॉइंट कर्व पर लाइज करता है ना, तो हम बात करेंगे इसमें क्या, at the point x one y one पर, x one y one point पर हम लिख सकते हैं एक्स वन का पावर एम साइड में ए का पावर एम प्लस में वाई वन का पावर एम साइड में बी का power m is equal to one है। जो हो गया, क्या आवश्यकता हमें बाद में पड़े। अब हमारे पास चैलेंज है कि भैया स्लोप निकालेंगे तभी जाके टेंजेंट का इक्वेशन निकल पाएगा, इस टेंजेंट का। तो क्यों ना यहाँ पर डिफ्रेंशिएट कर लिया जाए फर्स्ट को, differentiate first with respect to x. X का पावर m था तो पावर पीछे, पावर में से एक घट गया और ए का पावर m रह गया। में भी हो गया सर, y का पावर m था तो पावर पीछे, पावर में से घट गया और b का पावर m रहेगा। क्या क्या नहीं भैया, y का तो dy by D x लिखेंगे ना सर, वन था तो जीरो। अब करना क्या है, यहाँ पर dy by D x निकालना है। तो देखो इस भाई साहब को रख लेते हैं, इसको हमने यहाँ पर रख लिया, आ, इस बंधु को हमने भेज दिया इस साइड। यहाँ पर से ये जो भाई साहब है ये माइनस के साथ यहाँ पर बैठ जाएगा। अब इसमें देखने वाली बात ये होगी दोनों का m कटे, यहाँ से निकाल सकते हो, इसका मतलब dy by D x का वैल्यू, dy बटा में डी एक्स का वैल्यू हमारे पास में आता है, माइनस के साथ b चला गया ऊपर तो b का पावर m टू x के पावर m माइनस वन, और नीचे में सर ये चला गया a के पावर m टू में x y का पावर में y का पावर में m माइनस, देख लीजिए ये इंटू में चला गया, नो प्रॉब्लम। अब देखो इसको हम बोलते हैं स्लोप ऑफ टेंजेंट, इसी को बोलते हैं slope of tangent m। M का वैल्यू अपने पास ये है, लेकिन इसी पे खुश मत हो जाना है, का वैल्यू हमें निकालना पड़ेगा इस पॉइंट पर जिस पॉइंट पर हमने टेंजेंट ड्रॉ किया है। इस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ किया है x one y one point पर एम है। चलिए सर हम बात करते हैं एम का वैल्यू पॉइंट पर एट द पॉइंट. देखो इस वाले में भी हमने बताया है कि जैसे ही आपने यहाँ पर निकाल लिया, जैसे आपने यहाँ पर से m निकाल लिया तो m का वैल्यू यूज करके हम लोग टेंजेंट, इसमें भी हमने कैपिटल एम रखा है नाम, क्योंकि स्मॉल एम का ऑलरेडी इस्तेमाल हो। At x one y one point पर एम का वैल्यू कितना हो रहा होगा, आपको बस इस वैल्यू को उठा के यहाँ डाल लेना है और जहाँ x है वहाँ पर x1 कर देना है, जहाँ y है वहाँ पर y। ये खत्म कर दिया। अब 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 चलना है सीधा डायरेक्ट टेंजेंट के इक्वेशन की दुनिया में। देयरफॉर इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लिखोगे, of tangent, equation of tangent का फार्मूला जो है हम लोगों का at the point x one y one पर क्या है, y माइनस में y one is equal to slope into x minus, y minus y one is equal to slope, यानी कि यहां से लिखोगे y माइनस में y one is equal to में स्लोप m के जगह पर हम इस इस्तेमाल कर लेंगे। आ जाओ भाई, अब बार बार उठा पटक कर लेते हैं, मेरे पास ये फीचर्स है, वहाँ के चीज डायरेक्ट ला सकते क्या है। अब ध्यान दीजिएगा, तो हमें करना क्या है, b को y के तरफ, y1 को भी y के तरफ। ऐसा क्यों करते रहते हैं? करने से क्या होता है कि इसका शकल इसके तरह दिखने लगता है, इसके तरह, इसके तरह, इसके तरह दिखने लगता है, इसके वैल्यू का यूज किया जा सकता है। ठीक, इसीलिए हम लोग x के साथ a, y के साथ b लगा के रखने का कोशिश। एक काम करो, ये b डिवाइड में ले आओ, y1 का power m minus one divide में ले आओ मल्टीप्लाई में, तो y1 का power m minus one multiply में y माइनस वाई वन के पास ये में का पावर, हाँ इधर में देखोगे तो माइनस के साथ x1 का power m minus one into x minus x side में a का पावर m, बस इसी को। अब करना क्या है सर, इसको इंटू कर दो, इसको भी इंटू कर लो, थोड़ा आसान जैसा महसूस हो। इसका मतलब यहाँ पर से लिखोगे, देखने को क्या मिलेगा सर, को मल्टीप्लाई करोगे y इंटू वाई वन का पावर m माइनस वन बटा b का power m, y into y one का पावर m माइनस वन बटा में b का पावर, वाई वन का पावर m बटा में b का पावर m, वाई वन का पावर m बटा में b का पावर m is equal to में चलिए आइए minus x into x one, x one का power m minus one by a का पावर m, माइनस के साथ x इंटू एक्स वन का पावर m माइनस वन बटा में a का पावर m, फिर प्लस में चलेंगे तो एक्स वन का पावर m हो जाएगा, पावर ऐड हो जाएगा ना एक बटा a का पावर m, तो प्लस में एक्स वन का पावर m बटा में a।
अब इसको इधर ले आओ, क्या बंधु, बहुत सही है। अब करिए क्या, इस भाई साहब को इधर से इधर ट्रांसफर कर दीजिए, ये भाई साहब इधर चले गए, प्लस हो गया। ये बंधु जो प्लस में है उसको प्लस में नाराज नहीं करेंगे, खराब नहीं। अब इधर जो बचने वाला है अपने पास में वो क्या बचने वाला है सर, एक तो ये बच रहा है एक्स वन का पावर एम ए का पावर एन, और एक ये बच रहा है अपने पास में, तो बुला लीजिए, लेकिन इधर गया है ना तो माइनस को करके प्लस कर दीजिएगा, है। अब यहां पर से आप ध्यान दीजिए तो हमें देखने को मिल रहा है क्या कि ये जो अपने पास है ना, ये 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 एक्स वन का पावर एम बाई ए का पावर एम, वाई वन का पावर एम बाई बी का पावर एम इक्वल टू वन, मतलब ये जो भी है इसके जगह पे हम वन लिख सकते हैं। ये हमें बता रहा है सेकेंड इक्वेशन। हम ये बोल देंगे सर कि फ्रॉम सेकेंड इक्वेशन से, फ्रॉम सेकेंड इक्वेशन से इस भाई साहब का वैल्यू जो है, इस भाई साहब का वैल्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन। ये हो गया अपना थर्ड इक्वेशन। अब गिवन इक्वेशन ऑफ, बट यहां पर से हमें दिया हुआ इक्वेशन क्या है sir, but given equation of tangent, given equation of tangent, tangent का जो इक्वेशन अपने पास में दिया हुआ है वो क्या है, x cos alpha, x cos alpha plus में y sine alpha is equal to b है। और ये फोर्थ इक्वेशन। अब नॉर्मल सी बात है कि थर्ड इक्वेशन और फोर्थ इक्वेशन दोनों एक ही टेंजेंट का है, इसी का है, का है दोनों ही इक्वेशन। अच्छा, मतलब दोनों सेम लाइन को रिप्रेजेंट कर या सेम टेंजेंट को, कोएफिशिएंट का रेशियो इक्वल होगा। यहां पर देंगे सिंस या now, since equation number third and fourth represents the, represents the same line या सेम टेंजेंट, सेम टेंजेंट, अगर ये सेम टेंजेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है इसका मतलब दोनों के एक्स के कोएफिशिएंट पहले लिखोगे। इसके एक्स के कोएफिशिएंट हो गया सर एक्स वन का पावर एम माइनस वन बटा ए का पावर एम बटा कॉस एक्स वन का पावर एक्स वन का पावर एम माइनस वन बटा में ए का पावर एम के बटा में कॉस। अब बराबर के उस में लिखोगे तो वाई वन का पावर एम माइनस वन बटा में बी का पावर एम और उसके बटा में साइन अल्फा, है कि नहीं? ठीक है, बात तो वही है मेरे ख्याल। आ, इधर में वन, इधर भाई पी लिख, हमारे पास आ गया भाई।
अब गौर कीजिएगा तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, इसको साथ कर सकते हैं, एक स्टेप बढ़ा दो इसको, थोड़ा सा आसान दिखेगा। एक्स वन का पावर एम माइनस वन इसके डिवाइड में है ये, तो ये इंटू में चिपक जाएगा, ए का power m two cos alpha, बराबर में लिखोगे वाई वन का power m minus one into में बी का डिवाइड में बी का power m into sine alpha, अब बराबर के उस साइड में वन बाई है। अब बारी बारी से इक्वेट करके इसको हमने कह दिया कि भाई देख के बराबर हो रहा है वन बाई, यहाँ से निकाल सकते हैं है कि नहीं, तो यहाँ से निकाल दो, एक्स वन का power m minus one is equal to में हो जाएगा, ये चल जाएगा इसके इनटू में, ए का power m into cos alpha divide by p, ये पावर बाद में उस साइड में जा सकता है, तो पावर उस साइड जाएगा तो उल्टा होके जाता है। एक्स वन बराबर लिखोगे ए का power m into cos alpha बटा में पी, उसका पावर जो है इस पूरे का पावर वन अपॉन में एम माइनस दिया मैंने उल्टा ले आके। और y1 जो है, y1 का वैल्यू भी तो वही आने वाला है, y1 is equal to क्या हो जाएगा तब, तो ये चल जाएगा इसके ऊपर, पावर उल्टा हो जाएगा, मतलब b का पावर m का power m into sine alpha और बट्टा में कितना p, इस पूरे का पावर सर, पूरे का पावर वन बाई एम। तो यहाँ पर जो है आप छोटका ब्रैकेट का भी इस्तेमाल, यहाँ भी एस है। और क्या करना है सर, और करना क्या है, तो दोनों वैल्यू को उठा के रख देंगे हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर सर सेकेंड इक्वेशन, ताकि एक्स वन वाई वन गायब हो जाए। पुटिंग इन कर दो second, putting in second equation में पुट करेंगे तो सबसे पहले डिवाइड में तो हमें ए का पावर एम रखना है और ऊपर एक्स वन रखना है। एक्स वन के जगह पर हम इतना लगाएंगे, ए का power m into cos alpha बटा पी, ए का पावर एम टू में कॉस अल्फा के बट्टा में पी, इस पूरे का power sir one by M है, ये किसके तरफ से, एक्स वन के तरफ। आप फिर उसके बाद इसका भी तो पावर एम है ना, एक्स वन है ये, ये ये अंदर वाला एक्स वन है उसका पावर एम, फिर प्लस में यहाँ देखो तो ये हो गया अपना वाई वन।
वाई वन जो है पहुंच जाओ यहाँ, इस तुम्हारे का पावर भी हम लगाएंगे कितना, और नीचे में लिखेंगे बी का पावर, अब बराबर क्यों से बात। अब ध्यान दीजिएगा तो इसमें क्या हो रहा है कि इसका पावर आएगा तो यहाँ हो जाएगा m बट्टा m माइनस वन, पावर का पावर से गुना m बट्टा m माइनस वन, वही पावर इस पर भी चढ़ जाएगा, मतलब a का पावर m है उसके पावर में चढ़ गया m minus m by m minus m बट्टा में m minus one into cos का ही पावर, कॉस अल्फा का पावर हो जाएगा सर m बट्टा में m माइनस वन, और नीचे जो अपना a का पावर m है, इधर में क्या होने जाएगा सर b का पावर सर m, और उसका पावर सर हो जाएगा अपने पास m अपॉन में m। और उसके बाद देखेंगे हमारे पास में सर इंटू में साइन अल्फा का पावर, साइन अल्फा का पावर m बटा में m माइनस वन, और उसके नीचे में b का power m is equal to one. अब गौर कीजिएगा तो आपको देखने को मिलता है क्या, ये जो पावर है ना इससे कैंसिल हो जाएगा, पावर का पावर से गुना होता है, कट जाएगा दोनों। यहाँ भी तो वही बात हो रहा है सर जी हाँ। अब ध्यान दीजिएगा तो इसका जो बेस है, इसका जो बेस है ये a, वही बेस इसके पास भी है, और दोनों में डिवाइड का कनेक्शन है, पावर घटेगा, पावर क्या हो जाएगा, घट जाएगा। क्या मतलब हम यहां से लिख सकते हैं सर a का पावर एक बट्टा m माइनस वन, कौन सा वाला, ये वाला, उसमें माइनस ये वाला, इंटू में सर कॉस का पावर, कॉस अल्फा का पावर m बट्टा में m माइनस वन, और फिर उसके बाद प्लस, इसमें भी वही सीन बन रहा है, b का पावर जो है, b का पावर जो है वो m सॉरी एक बट्टा m माइनस वन है, उसमें माइनस m हो रहा है, इंटू में साइन अल्फा का पावर, साइन अल्फा का पावर कितना सर m बट्टा में m माइनस वन बराबर क्यों। अब जल्दी से इसको सिंप्लीफाई अगर हम कर लेते हैं तो एक बट्टा m माइनस वन है, माइनस m, ठीक है, इसका एलसीएम करोगे तो हो जाएगा सर m माइनस वन, ऊपर आ जाएगा अपने पास एक माइनस, इसको गुना करोगे तो m स्क्वायर हो जाएगा और उसके बाद फिर प्लस में m हो जाएगा, है कि नहीं? लग तो रहा कुछ ऐसा ही सीन।
सॉरी यहाँ कटेगा नहीं, ये तो इंटू होगा तो एम स्क्वायर हो जाएगा ना, नहीं जल्दी का काम शैतान, ध्यान दीजिए। ये जो है ना इसका पावर जो है, इसका पावर एक समझ, इसका पावर भी एक समझ है। अब समझिए कि इसका ये जो ए का पावर m है, ये भी ए का पावर m है, दोनों का बेस सेम है, पावर घटे तो कैसे घटेगा सर? ए का पावर m, ए का पावर m जो है ना उसका पावर में हो जाएगा m बट्टा m माइनस वन माइनस एक, माइनस पावर में एक घटाएगा, ठीक है। यहाँ भी वही सीन बन रहा है, यहाँ भी आ जाएगा b का पावर m, उसका पावर में सर m बट्टा में m बट्टा m माइनस वन माइनस अब तो अगर आपसे कैलकुलेट करने के लिए कहा जाए m बट्टा में m माइनस वन को माइनस वन के साथ, तो हम लिखेंगे m माइनस वन, ऊपर आ जाएगा m minus m plus one, यानी m कट गया, एक बट्टा m माइनस वन हो गया, है कि नहीं? यानी कि ये सिंप्लीफाई करेंगे तो एक बट्टा m माइनस वन। इसका मतलब यहां से कह सकते हो a का पावर m के पावर में एक बट्टा m minus one into cos alpha का पावर, कॉस अल्फा का पावर m बट्टा में m, फिर प्लस b का पावर m उसका पावर कितना वन बट्टा m इंटू में साइन अल्फा का पावर m बट्टा m वन, फिर बराबर के उस साइड में देख लो वन था, हाँ हाँ बिल्कुल वन था। अब देखो ये जो है ये पावर पावर गुना करेगा तो m बट्टा m माइनस वन, m बट्टा m माइनस वन, ये भी तो वही है। इसका मतलब ये कह सकते हैं कि इस दोनों का पावर सेम हो जाएगा, इसका पावर सेम हो चुका है, a इंटू कॉस का पावर सेम हो चुका है, मतलब हम यहां से कह सकते हैं a इंटू कॉस अल्फा का पावर आ जाएगा m बट्टा m माइनस वन, अब प्लस में b इंटू में साइन अल्फा का पावर m बट्टा में m बराबर के उस साइड में, और यही हमारा कंडीशन तैयार हुआ, यही हमारा कंडीशन, इसको बोलते हैं हम लोग condition for tangent, condition for tangent.
ठीक है, या कंडीशन फाइंड करने के लिए टेंजेंट का कहेगा। तो ये आपका प्यारा सा क्वेश्चन था टेंजेंट के ऊपर में, नॉर्मल के ऊपर, नॉर्मल के वजह से क्वेश्चन नहीं था, टेंजेंट और कंडीशन ऑफ टेंजेंसी के ऊपर में। एकदम आप इसको बढ़िया से प्रिपेयर कर लीजिए। आप bsc पार्ट टू में है तो, या सेमेस्टर टू में का एग्जामिनेशन देने वाले हैं तो, दोनों ही एग्जामिनेशन के तीन क्वेश्चन बहुत खास है, बहुत ज़्यादा। और आज के लेक्चर में इतना ही रखूंगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अपने मित्र, अपने दोस्त तक इस चैनल को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आपके लिए काफ़ी मेहनत की जा रही है, तो आप इसका प्रैक्टिस भी करें क्वेश्चन का अच्छे से और मित्रों को शेयर भी। इस लेक्चर में इतना ही रखेंगे, मुलाकात करते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए हमें दीजिए क्या और SUBSCRIBE कर ही लीजिएगा। तो बाय बाय।